दोस्तों हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक करें।
तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं VIVEK RAM SINGH और दोस्तों TECHNO VEXER के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। Poco M3 Pro जो थंबनेल आप देख कर आए हो, ये स्मार्टफोन हो सकता है अगले 1-1.5 महीने में इंडिया में आपको देखने के लिए मिल जाए। क्यों सारी चीजें बोल रहा हूं और क्या है इसके पीछे रीजन, सारी चीजों के ऊपर बात करेंगे। लेकिन Moto G 5G, अगर आपको 5G smartphone cheapest लेना है 17,500 रुपए में, तो सेल आने वाला है, आपको मालूम है फ्लिपकार्ट पे, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है 17,500 में Moto G 5G, जो कि रियल 5G smartphone है अभी के लिए। जाकर वीडियो जरूर देखिए इसके पहले वाला। अभी फिलहाल चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। पसंद आया कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आया डिसलाइक कर देना, मुझे बता देना क्यों नहीं पसंद आया। और इंस्टाग्राम पे भी आ सकते हो, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कुछ भी पूछना है, आ जाओ इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको मिल जाएंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ, let's get started. Poco M3 Pro जो कि Poco M2 Pro का सक्सेसर होगा, ये स्मार्टफोन पॉसिबली अगले 1-1.5 महीने में आपको देखने को मिल सकता है। पॉसिबली दोनों स्मार्टफोन आ सकते हैं, Poco M3 और Poco M3 Pro, क्योंकि Poco M3 तो ऑलरेडी BIS पे लिस्ट हो गया था, लेकिन Poco M3 Pro जो है ना, एक्चुअली Redmi Note 9T का रीब्रांडेड वर्जन हो सकता है, ये कहा जा रहा है। क्यों ये कहा जा रहा है? क्योंकि ग्लोबल वर्जन पे आपको मालूम है Redmi Note 9T already जा चुका है, जो कि Redmi Note 9 जो था 5G उसका रीब्रांडेड वर्जन था, जो कि चाइना में लॉन्च हुआ था। अब Redmi Note 9T जो है ना, इसका बैटरी और चार्जर एक ग्लोबल सर्टिफिकेशन वेबसाइट पे लिस्ट हुआ है, जिसको मुकुल शर्मा ने देखा था। एंड वो जो बैटरी एंड मॉडल नंबर है वही BIS पे ऑलरेडी बहुत पहले लिस्ट हो चुका है, एंड वो Poco के नाम से लिस्ट हुआ था। तो लोगों को ऐसा लग रहा है, लोग कह रहे हैं कि जो Redmi Note 9T जो यूरोप में लिस्ट हुआ है, लॉन्च हुआ है, और चाइना में Redmi Note 9 5G के नाम से आया हुआ है, वो इंडिया में Poco M3 Pro के नाम से आ सकता है, क्योंकि प्राइसिंग भी ऑलमोस्ट वैसी ही है, उसी के आसपास की है अगर आप देखो तो। यही रीजन है कहा जा रहा है। और लोग कह रहे हैं कि Poco M3 और Poco M3 Pro दोनों एक साथ आएंगे इंडिया में, लॉन्च होंगे। Poco M3 तो ऑलरेडी 2-3 जगह लॉन्च हो चुका है, इंडोनेशिया में मेरे ख्याल से अगले 1-2 हफ्ते में आने भी वाला है ये स्मार्टफोन। चलिए स्पेसिफिकेशन की बात करोगे तो ज्यादा कुछ ठीक ठाक स्मार्टफोन है, खाली 5G है, बाकी आपको 12-13 हज़ार के आसपास के स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन मिलते हैं। 6.53 इंच का आपको IPS का पैनल मिलता है, फुल HD+ का, जो कि आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन के साथ फ्रंट और रियर दोनों साइड में मिलता है। पंच होल दिया हुआ है जो कि अच्छा लगता है देखने में, एंड अच्छी चीज़ है। रियर साइड पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है जो कि सर्कुलर हाउसिंग में है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। Redmi की ब्रांडिंग है नीचे, इंडिया में Poco नाम से आएगा तो Poco की ब्रांडिंग हो जाएगी, देखेंगे। Dimensity 800U का चिपसेट है, 5G chipset है, ऑक्टा कोर का चिपसेट है, 7 nm पे बेस्ड है, बैटरी एफिशिएंसी धमाल मिलने वाली है। एंड then उसके साथ साथ ये माली G57 के साथ आता है, जो कि गेमिंग ग्राफिक्स सारे अच्छी तरह संभाल लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। A76 और A55 वाले कोर्स हैं तो परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी खासी दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। Android 10 के ऊपर आया हुआ है वहां पे, पॉसिबली यहाँ पे Android 11 के ऊपर है, देखेंगे जैसे आएगा वैसे उसके बारे में बता दूंगा, जो कि MIUI के साथ आएगा, जो कि Poco की लेयरिंग के साथ होगा। कैमरा रियर साइड पे ट्रिपल होने वाला है, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर जिसका अपर्चर f1.9 का होगा।
8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर और 2 मेगापिक्सल का macro lens. 4K video recording कर पाओगे, फ्लैश भी दिया हुआ है साथ में। फ्रंट में आओगे तो आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है, जिससे आप 1080 रेजोल्यूशन में वीडियो निकाल सकते हो। बुके पैनोरामा HDR वाली फोटोग्राफी भी कर सकते हो, अच्छी चीज़ है। डिसेंट कैमराज हैं, 5000 mAh की बैटरी है, 18 वाट का चार्जर है, टाइप सी का पोर्ट है। स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आपको एक 13-14 हज़ार का फोन जैसा होता है वैसा ही होगा, लेकिन इंडिया में प्राइस थोड़ी ज़्यादा होगी। सेंसर्स की बात कर लें, सेंसर्स आपको सारे मिल जाएंगे। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होगा, face unlock, accelerometer, ambient light sensor, gyroscope, proximity sensor, सारे सेंसर्स मिल जाने वाले हैं। सेंसर्स में कोई इशू नहीं आएगा, मतलब सारे सेंसर्स मिल जाएंगे। IR blaster भी एक्स्ट्रा आता है Xiaomi की तरफ से, वो भी आपको इसमें मिलेगा, अच्छी चीज़ है। Then उसके साथ आपको इसमें डेडिकेटेड स्लॉट आएगा, यानी 2 सिम कार्ड के साथ SD card लगा पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। 2 सिम कार्ड लगाओ, एक SD card लगाओ, 256 GB तक बढ़ा लो। 5G होगा, अच्छी चीज़ है। Then pricing की बात करते हैं, जो Redmi Note 9T था, इसका बेस वेरिएंट 4 GB 64 GB Europe में 20,000 की प्राइस में गया हुआ। अगर इंडियन करेंसी के हिसाब से कन्वर्ट करते हो तो 20,500 के आसपास, लेकिन इसका स्पेशल प्राइस जो रखा गया वो 18,000 के आसपास रखा हुआ है। अब यूरोप से कम प्राइस होती है इंडिया की, तो 18,000 से तो कम ही होगी, तो पॉसिबली एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसका 4 GB 64 GB यहाँ पे 16 या 17,000 के आसपास लॉन्च हो जाए। एंड 16-17 हज़ार के आसपास अगर आप देखोगे तो Poco के दो आते हैं, एक तो M series का आता है, दूसरा X की सीरीज का आता है। X series में तो ये नहीं आएगा मेरे हिसाब से, M series में ज़्यादा चांसेस हैं आने के M3 के, क्योंकि X3 already आ चुका है, तो X4 का अभी एक्सपेक्ट करना थोड़ा जल्दी हो जाएगी। M3 Pro जो है उस नाम से ही आ सकता है इंडिया में, कहा जा रहा है, सब कह रहे हैं Poco M3 Pro के नाम से आएगा, एंड कह रहे हैं ये भी कि M3 और M3 Pro दोनों इंडिया में एक साथ लॉन्च होंगे। देखने वाली बात होगी, जैसे आएगा वैसे इसके बारे में बता दूंगा। स्पेसिफिकेशन यही है, अब जैसे बाकी सारी चीजें पता चलेंगी, अभी तो लिस्ट हुआ है एंड सर्टिफिकेशन पता चला है कि ये स्मार्टफोन होने वाला है Poco का स्मार्टफोन, जो कि कहा जा रहा है Poco M3 Pro होगा। जैसे आएगा वैसे इसके बारे में बता दूंगा दोस्तों। तो कैसा लगा स्मार्टफोन, कैसा लगा वीडियो जरूर बता देना। पसंद आया लाइक कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आया डिसलाइक कर देना, मुझे बता देना क्यों नहीं पसंद आया। और भी बहुत सारे वीडियोस हैं, उन्हें भी चेक कर सकते हो और मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो। सपोर्ट करना खास नहीं करना है, साइड में देखो वेक्टर में जो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और इंस्टाग्राम पे आ जाओ, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कुछ भी पूछना है आ जाओ इंस्टाग्राम पे, सबको आंसर्स मिलते हैं, आपको भी मिल जाएंगे। एंड अभी के लिए इतना ही, और सपोर्ट कर दे रहना, आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। और वेट कर रहे हो कि नहीं स्मार्टफोन का, वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना नीचे। हाँ, अभी के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में कुछ नया के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।